वेलकम टू वाइफाई स्कूलिंग कैसे हैं सब लोग आप I hope सब लोग बढ़िया होंगे लॉक्डाउन का मजले रहे होंगे चलिए तो आज हम आपके लिए मसा चप्टर लेके हैं साइंस का नाइथ क्लास के लिए वाई डू भी फॉलल तो सुरू करें चलिए शुरू करते तो जैसा कि हम देख रहे हैं introduction में कि health is a state of being well enough to function well physically, mentally and socially यह वाला sentence आप देख रहे हैं यह बोल रहा है कि health is a state, health एक ऐसा state है जिसमें आपकी जो body है, आपके जो body का function है वो physically, mentally and socially अगर सही से काम करता है तब ही आपके health अच्छी है ठीक है तो यह चीज़े तीन चीज़े आपको ध्यान रखना है कि health क्या है एक ऐसा state है जो कि well enough to function एक body को function अच्छे से function करने के लिए कौन कौन सी चीज़े सही होनी चीज़े, physically सही होना चीज़े, mentally सही होना चीज़े and socially सही होना चीज़े, check समझ आगे यह बात, चलिए any disturbance in the structure or function of any organ or a part of a body, इसमें दो वर्ट ध्यान देखिए कि disturbance आया है इसमें, disturbance कहने का मतलब यह है कि किसी भी body में या organ में या किसी भी body के part में कोई भी disturbance आती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, disease बोलते हैं, इसका sign है, यहां अब आपको कुछ में कुछ disease हुआ है, अब disease होता क्या है, या आपको various type of cause कैसे है disease के, वो देख लेते हैं, तो various causes of disease are, यह pathogenous virus and bacteria का नाम है यह, lack of nutritious diet, balanced diet and lack of public health surface, कहने का मतलब यह है, कि अगर को disease है, तो उसके 3-4 कारण हो सकते हैं, वो कौन-कौन से कारण है, हमें एक introduction के type पे ले ले लेते हैं, आपको कोई virus या वेक्टेरिया के वैसे disease हो सकता है, जैसा कि अभी COVID-19 के चलते हैं, हमें disease सुनने को मिल रहा है, कि बहुत सारे लोग वायर Nutrist diet, Nutrist diet मतलब आप सही खाना नहीं खा रहे हैं, balanced diet, आप कभी access खा रहे हैं, कभी कम खा रहे हैं, तो यह balanced नहीं होता, balanced diet आपको लेना होता है, lack of public health service, आपको daily, daily नहीं, monthly एक बाद check-up करवाना ही होता है, full medical check-up, तो उसे हम public health service भी कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, क्योंकि अगर आप महीनी में एक बाद check-up गरावाता है, तो आपकी body की functional हामें पता चल जाती है, कि यह body सही से काम कर रही है, कि नहीं कर रही है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, monthly एक बाद medical check-up करवाना जरूर जाता है, यहां तक समझना आगया, चलिए next में, तो अब इसमें देखे हैं, कि हमारे पास कुछ disease के नाम होते हैं, disease के कैसे कैसे नाम है, वह हम देख लेते हैं, जैसे ही, acute disease, occur suddenly and last for the short duration, while chronic disease develop slowly and last for long period, अब इसमें acute disease का नाम दिया गया, acute disease का मतलब इन्होंने बोला है, कि यह suddenly होता है, suddenly हुआ, last for a short duration, मतलब कुछ time के लिए होता है, 3-4 दिन के लिए होता है, यह अपने आप खतम हो जाता है, आप इसकी precaution भी ले सकते हैं, medicines भी ले सकते हैं, इसकी कोई खास जरूरत नहीं होत होता है, बर chronic disease, chronic disease slowly start होता है, और यह long period of time के लिए रहता है, इसके example अगर देख लें, acute disease के example, सर्दी जो खाम यब बुखार, normally जो आते हैं, वो मौसम की वज़े से, वो acute disease में आते हैं, जैसे आपको last long, chronic disease में अगर देखा जाए, example के तौर पर तो यह जैसे type file हो गया, यह स The disease infection can be prevented by lifestyle exercise, proper sleep, enough relaxation, modification taking, balanced diet, good personal health and hygiene and also maintaining a clean and healthy surrounding, इसमें यह बताया गया है कि अगर आपको disease से बचना, infection से बचना है, प्रिवेंट करना है अपने आपको, तो आपको अपनी lifestyle में थोड़ा सा मोडिफाई करना पड़ेगा, वो क्या क्या मोडिफाई करना पड़ेगा, वो क्या क् आपको डेली exercise करना पड़ेगा, प्रॉपर स्लीप लेनी पड़ेगी, आप डॉक्टर से आप पूछ सकते हैं कि 8 घंटे की स्लीप जरूरी होती एक व्यक्ति के लिए, 8 घंटे की सोना जरूरी है, enough relaxation, आपको relax भी करना होगा, कि आप यह नहीं कि पूरे 24 घंटे काम करते है रिलाक्स भी जरूरी है, modification taking balance diet, आपको balance diet लेना पड़ेगा, good personal health and hygiene, आपको personal health के लिए good doctor से मिलना पड़ेगा, hygiene चीज़े खानी पड़ेगी, and also maintaining a clean and healthy surrounding, अपने आस पास के surrounding को, आपने clean and healthy रहना, सबसे important चीज है, अगर healthy रहना है आपको, समझ गया? Treatment involves killing of microbes, अब आप किसी virus से, या किसी disease से infected हो, तो इसके लिए आपको treatment भी provide है, तो आप treatment करवा सकते हैं, तो यहां तक समझ में आगया? चले, next, अब देखे health, health क्या है? Health में है, health is a state of physical, mental and social well-being, health जैसे मैंने आपकी first introduction में बगाया था है कि health क्या है, physical भी होना चाहिए, mental भी होना चाहिए, social भी सही होना चाहिए, तब ही हम health के बारे में अच्छे से, पढ़ सकते हैं, और आपने आपको, समझा सकते हैं, क्या है health actually होता क्या है, हमें कैसे इसको Maintained रखना है, the condition necessary for good health हार, condition कौन कौन सी है, good health के लिए, condition कैसी होनी चाहिए, वो देख लेते हैं, जैसे इसमें दिया हुआ है, good physical and social environment होना चाहिए, good economic condition होनी चाहिए, मतलब, physical and social environment आपकी अच्छी होनी चाहिए, फिजिकली जैसे आपको daily exercise करते हैं, फिजिकली आपकी सही health हो जाएगे, good economic condition, economic condition आपकी अच्छी होनी चाहिए, ताकि आप balanced आइडिया, खाने पीने में कोई दिक्कत ना है, अब good physical and social environment include clean surrounding, good sensation, proper garbage disposal and clean good physical में देखे क्या का आजाता है, जैसे social environment आजाता है, including clean surrounding आजाता है, good sensation आजाता है, proper garbage disposal आजाता है, clean drinking water आजाता है, यह सारी चीजे आपको good physical में आजाता है, अब good economic condition include job opportunity for earning to have a nutrients food and to lead a healthy life, कहने के मतलब यह है कि अगर आप economic condition अगर अच्छी होती है, तो आप अच्छा खाना खा सकते हैं, साब सुतरा खाना खा सकते हैं, इसके लिए आपकी condition economic condition अच्छी होती है, परिशनल और community issues both matter for health, परिशनल और community issues जो होती हैं वो health को matter करती हैं, यहां तक समझ में आगया, चलें next, अब यह community health होता गया, All those activities which people do both individually and in groups for development of their society constitute the community health, इस का है, community definition क्या बताए गया है, कि जितनी भी activities होती है, जो कि लोग करते हैं, individual अपने आप के लिए, या groups के लिए, या colony के लिए, या society के लिए, तो उसको हम क्या बोलते हैं, development के लिए, तो उसे हम बोलते हैं, community health बोलते हैं, Personal and community health are supplementary to each other, यह हमारा पास supplementary है, जरूरी है, We protect ourselves by keeping our body clean, अब देखो, हम अपने आपको कैसे सुरक्ष्चित रख सकते हैं, अपने आपको सुरक्ष्चित भी रख सकते हैं, जब हमारी body clean होगी, For this, we also require a good and healthy environment on surrounding, अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, और healthy environment की जवद पड़ेगा, अब जवद पड़ेगा, अब यह तो हम यह तो हैंगी कहीं से खरीद के लिए क्लिए क्लिए खुद इसको clean और healthy environment बनाना पड़ेगा, We can have this only by the means of community health and development, अब यह good surrounding healthy environment कहां से मिलेगा, यह हमारा इधरी से मिलता है, जो कि community health क्योंकि यह community health और development जो होता है, यह इसी के लिए काम करती हैं कि हमारा आसपास का area surrounding साफ सुथरा रहा है, So both personal and community health are interrelated, इसलिए personal and community health जो होता है वो एक दूसर से interrelated होता है, यहां तक समझ में आगया, चलिए next, अब देखे इसमें दिया हुआ है, difference between being healthy and disease free, difference between being healthy and disease free, मतलब being healthy रहना और disease free में क्या फर्क है वो हम पढ़ लेते हैं, being healthy, it is a state of being well enough to function well physically, mentally and socially, जैसे मैंने आपको बताया था, first page में ही बताया था, कि अगर आपको healthy रहना है, तो you have to well function physically भी आपका function अचा होना चाहिए, mentally function अचा होना चाहिए and socially भी, अगर being disease free रहना है, तो it is a state of absence from disease, मतलब आपको इसमें disease से दूर, मतलब दूर ही रहना, disease नहीं होना चाहिए, तो being disease free इसे बोल देते हैं, कि आपको कोई disease नहीं है बस, तो second difference कहा है, it refers to the individual physical and social environment, यह refers कहते हैं individual physical and social environment, यह खुद को ही being healthy में, खुद को ही हम refer कर सकते हैं physical and social environment, it refers only the individual, यह सर्फ और सर्फ individual को ही कर सकता है, इसमें social और physical दोनों होते हैं पर इसमें सिर्फ और सेफ खुद को, the individual has good health, individual क्या होता है, good health होती है, the individual may have good health और poor health, इसमें कहा है कि disease free वाले में क्या होता है, कि यह इसके पास good health हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, it depends upon कि वो कैसा balance diet या कैसे surrounding में रहता है, सब्सक्राइब होता है, next, what does disease look like, अब disease किस तरह के दिखते हैं, यह तो हमें नहीं पता क्योंकि we are not doctors, then, फिर भी हम इसके बारम पढ़ेंगे, कैसे वो देख लेते हैं, when a person is affected by a disease, as the functioning or the appearance of one or more system of the body will be change for the worse, जब कोई person affected होता है, किसी भी disease, either the functioning of the appearance of the one or more system of the body will change for the worse, जब अगर उसकी body का एक ही part या एक से ज़्यादा पार्ट भी functioning problem करते हैं, तो बंदा क्या है, किसी न किसी disease से affected, these changes give rise to symptoms and signs of disease, अब यह change क्या होता है, उसकी body में कुछ change आने लग जाते हैं, जिससे बुखा रहता है, तो सरीर गरम होने लगता है, sweating आने लगती है, यह सारे क्यां symptoms आने लग जाते हैं, अगर symptoms दिखाने लग जाए, sign दिखाने लग जाए, तो हमें क्या पता देता है, कि यहां कुछ म कुछ हमें बेमारी है, तो on the basis of symptoms, the physician look for the sign of a particular disease and conduct test to confirm the disease, अब क्या करता है, कि हमारे जैसे हमें बुखा रहा है, तो हमारा सरीर गरम होता है, नेक्स में दिखा है, types of disease, अब दो types की disease होते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया था, acute disease and chronic disease, acute disease में क्या है, कि यह होता है, which lasts for only very short period of time, and affect body suddenly and quickly, यह क्या होता है, कि बहुत ही जल्ली, मतलब इतनी जल्ली आता है, और जल्ली चला भी जाता है, suddenly or quickly affect करता है, जैसे एक्जांपल देख ले, cold, cough, typhi, यह सब क्या है, acute disease है, chronic disease में the disease which lasts for a long time, even as much as lifetime, called chronic disease, आप एक बात ध्यान दीजे, मैंने पीछे एक बार chronic disease, acute disease का example, sorry, उसके लिए, actually acute disease में आता है, तो chronic disease में क्या है, बोला गया था है, बोला कि तद दीजे, which lasts for a long time, even as much as lifetime, बाल यह जिंदिगी भर के लिए भी हो सकता है, उसे हम क्या बोलता है, chronic disease बोलते है, एक एक ग्जांपल दाइबटीज, पूरी जिंदिगी भर के लिए होता है, elephantasis, यह भी जिंदिगी भर के लिए होता है, यह सारी क्या है, chronic disease के एक ग्जांपल है, चलिए, next, microorganisms, microorganisms की वज़े से, अब कौन-कौन सी बिमारीज होती है, वह हम देख लेते हैं, जैसे viruses, common cold हो सकता है, influenza हो सकता है, mia cellis हो सकता है, chicken pox हो सकता है, eats, hepatitis, etc. सारी क्या वायरस असी वज़स होता है, अगर किसी एक को होगा, तो वह जैसे common cold हो, common cold हम जैसे एक को होता है, तो अगर शनीजिंग अगर उसने हैंकी यह रोमार नहीं रख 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 की है, तो शनीज करता है तो उसकी वज़से हैं, आज पास वालों को भी हो जाता है, यह वायरस की वज़स होता है, bacteria, cholera, sci-fi, tuberculosis, TB, tetanus, anthrox, food poisoning, यह सब क्या है, bacteria की वज़से होता है, fungi, skin infection, skin infection किसी वज़स होता है, fungi, protozoa, malaria, embryo bike, sleeping sickness, extra, यह जितने भी चीज़े हैं, protozoa की वज़से होता है, worms, intentional infection, elephant axis, यह जितनी भी चीज़े हैं, वो worms की वज़स होती है, यह टेबल आप जरूर याद कर लेए, चलिए, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, कोई भी आपको डाउट हो, तो comment box पे आप comment कर सकते हैं, हम आपका डाउट करने की पूरी कोशिश करेंगे, धन्यवाद,